नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि यादव। बच्चों, TCS के द्वारा अब तक जितने भी प्रश्न कांग्रेस और उसके अधिवेशन से पूछे जा चुके हैं वो सब मैं डिस्कस करने वाला हूं। श्री education Adda जो यूट्यूब चैनल है ये एसएससी एग्ज़ाम को लेकर समर्पित है। तो आप जानते हैं एसएससी का एग्ज़ाम TCS कंडक्ट करवाता है, तो TCS ने अब तक जितने प्रश्न पूछे हैं सब मैं लेकर आया हूं। मैं टाइम भी बता रहा हूं किस एग्ज़ाम में कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है, इससे रिलेटेड डिटेल भी बताता रहूंगा। एसएससी की खासियत है कि एसएससी के एग्जामों में क्वेश्चन रिपीट होते हैं या उससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं, तो हर प्रश्न का पोस्टमार्टम करेंगे, उससे रिलेटेड जो जानकारी वो मैं आपको बताऊंगा। इस एक ही वीडियो के अंदर कांग्रेस उसके अधिवेशन से संबंधित सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। हालांकि चैप्टर वाइज हमारा जो इंडियन नेशनल मूवमेंट का सिलेबस है वो कवर हो ही रहा है, वो आप देख सकते हैं अगली प्लेलिस्ट में है। पहला प्रश्न आज का हमारा है बच्चों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सत्र डैश में आयोजित किया गया था। इससे आसान प्रश्न कोई नहीं हो सकता। इसका राइट आंसर है बॉम्बे में। आप सभी जानते हैं कि 1885 में, 1885 में बम्बई के अंदर पहला अधिवेशन हुआ था, कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था। कांग्रेस की स्थापना भी 1885 में हुई थी। किसके द्वारा? एक रिटायर्ड आईसीएस अधिकारी जिसका नाम था ए ओ ह्यूम। ए ओ ह्यूम उनका नाम था। ए ओ ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना हुई थी बच्चों। क्या नाम था उनका? ए ओ ह्यूम। ये एक रिटायर्ड आईसीएस अधिकारी थे, ठीक है, ये एक रिटायर्ड आईसीएस अधिकारी थे। ए ओ ह्यूम के द्वारा स्थापना हुई है और पहला अधिवेशन बॉम्बे में हुआ। हालांकि पहला अधिवेशन ये तय किया गया था कि पूना में किया जाएगा, लेकिन पूना में प्लेग फैल गया, इसलिए वहां से कैंसिल करके बम्बई में किया गया। बहत्तर लोग इसमें पार्टिसिपेट किए थे, बहत्तर लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। W C Banerjee, W C Banerjee, W C Banerjee इसकी अध्यक्षता करते हैं। तो ये प्रश्न देखिए इतना आसान सा है, 2022 सीजीएल 3 दिसंबर फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बच्चों। ये पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगे, टेंशन मत लीजिए। टेलीग्राम जो श्री एजुकेशन टेलीग्राम ग्रुप है उसमें आपको ये पीडीएफ मिल जाएंगे। श्री एजुकेशन लिखकर सर्च करना है आपको टेलीग्राम पर, Shri education, S H R I at the rate आगे लिख लीजिएगा स्मॉल लेटर एजुकेशन, ठीक है। तो इसको मिटा देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन नरम दल और गरम दल में हो गया था? ये बहुत इंटरेस्टिंग है। कांग्रेस में नरम दल के नेता, गरम दल के नेता, मतलब जो गरम दल के नेता मतलब गरम स्वभाव के नेता, उनकी पॉलिसी थी कि भैया एक बार आप प्यार से डिमांड कीजिए, नहीं करते हैं तो आप आंदोलन कीजिए। जबकि नरम दल के नेता उनका क्या कहना था कि अंग्रेजों से कुछ डिमांड अगर करनी है ना तो प्यार से ही की जा सकती है, प्यार के अलावा वो कोई बात नहीं समझेंगे, ये इनका मानना था। ये कहते थे कि चिट्ठियां लिखकर, पत्र लिखकर, समाचार पत्रों के माध्यम से अपनी डिमांड मनवाई जा सकती है। आंदोलन करने के बाद या उनके विरोध में कुछ कार्यक्रम करने के बाद वो बात हमारी नहीं मानेंगे, ऐसा नरम दल वालों का कहना था। नरम दल और गरम दल का विभाजन बच्चों 1907 में हो गया था। 1907 में सूरत में अधिवेशन हुआ था। कहाँ अधिवेशन हुआ था? सूरत में। सूरत में बहुत इंटरेस्टिंग अधिवेशन है ये। इस अधिवेशन में जो भी न्यूज़ रिपोर्टर शामिल थे उनका ये कहना था कि भैया इसमें नरम दल गरम दल नेताओं के बीच में हाथापाई तक की नौबत आ गई थी। और एनी बेसेंट ने बाद में तो इसे काला दिन कहा था, कांग्रेस के इतिहास का काला दिन कहा था। जूता चप्पल चलने की नौबत आ गई थी। जो बड़े बड़े नरम दल के नेता थे जैसे फिरोज शाह मेहता, इनको पीछे से आकर जूता लग गया था। तो नरम दल गरम दल का विभाजन 1907 में हुआ, तो सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। इस अधिवेशन में किसने अध्यक्षता की है, यह भी बहुत इंटरेस्टिंग हो जा रहा है, रास बिहारी घोष। याद रखिए ये रास बिहारी घोष हैं, एक रास बिहारी बोस हैं, वो गरम दल के नेता हैं। रास, वो क्रांतिकारी आंदोलन में भी उनको आप पढ़ेंगे। रास बिहारी ये घोष हैं, क्या नाम इनका? घोष। एसएससी सीजीएल 2022 5 दिसंबर फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, सरोजिनी नायडू डैश में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष चुनी गई थी। बहुत इंटरेस्टिंग प्रश्न है, दो प्रश्न बनते हैं। अगर पूछा जाए कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन है तो आप एनी बेसेंट का नाम ले लेंगे। 1917 में अधिवेशन हुआ था कलकत्ता के अंदर। लेकिन अगर पूछा जाए पहली भारतीय महिला कौन है जो कांग्रेस की अध्यक्ष बनी है, तो सरोजिनी नायडू नाम आएगा। नाम क्या आएगा? सरोजिनी नायडू। कानपुर में अधिवेशन हुआ था, 1925 की बात है, 1925। इसमें सरोजिनी नायडू कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी, पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। बहुत इंटरेस्टिंग है, याद रखिएगा। पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी। अगर पूछा जाए पहली महिला जो कांग्रेस की अध्यक्ष रही हैं तो उनका नाम है एनी बेसेंट। उनका नाम क्या है? Annie Besant.
जिसे बसंती देवी कहकर बुलाया है गांधी जी ने। ये बनी थी कब? 1917 में। 1917 में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था, कलकत्ता के अंदर अधिवेशन हुआ था, उसमें ये बनी थी। ठीक है, उसमें ये बनी थी। ये सब इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, एग्जाम पॉइंट भी जरूरी है। सीजीएल 2022 6 दिसंबर फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा। और ये सरोजिनी नायडू के बारे में एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है, उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल, फर्स्ट गवर्नर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तीन अधिवेशन आपको याद रखने, जिसमें नंबर भी याद रखने कितने कितने लोगों ने हिस्सा लिया था। पहले में मैंने आपको बताया, फर्स्ट में 72 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था और सेकंड में बच्चों 434 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था और थर्ड में बच्चों 607 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद लोगों की संख्या इतनी तेज बढ़ी है कि आपको फैक्ट याद नहीं रखना है। ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है, पहली में 72, दूसरे में 434, तीसरे में 607। पहला अधिवेशन बम्बई में हुआ था, दूसरा कलकत्ता में हुआ था और तीसरा मद्रास में हुआ था। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। दूसरे अधिवेशन में अध्यक्षता किसने की थी? ये 1886 में हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है। कलकत्ता में हुआ था दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी, जिसे great old man of India कहते हैं, नौरोजी, जिसे great old man of India कहते हैं, दादा भाई नौरोजी हैं। 1886 में अध्यक्षता करते हैं। और 603 कब शामिल थे? तीसरे मद्रास में हुआ था। पहले मुस्लिम हैं जो यहाँ अध्यक्ष बने थे, सैयद बदरुद्दीन तैयब जी नाम उनका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1885 में, ये शाम वाले शिफ्ट में पूछा गया, 13 दिसंबर 2022 में सीजन में। 1885 में कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो मैंने बता ही दिया, पहले में 72, ये भी पूछा गया क्वेश्चन। डैश भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाली पहली भारतीय महिला है तो सरोजिनी नायडू। देखिए सी एम टी एस 2022 में पूछा गया है 11 जुलाई को, तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, बहुत आसान है। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सतासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में संबोधित किया था? तो अठारह सौ सतासी का कौन सा है? अठारह सौ पचासी आपको पता है, अठारह सौ छियासी पता होना चाहिए और अठारह सौ सतासी पता होना चाहिए। ये मद्रास में हुआ था। कहाँ हुआ था? मद्रास। और सैयद बदरुद्दीन तैयब जी अध्यक्ष थे। ये बम्बई में हुआ था, डब्ल्यू सी बनर्जी।
और ये कहाँ हुआ था? कलकत्ता में, दादा भाई नौरोजी। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यही है ना, ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बच्चों, उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने डैश की अध्यक्षता में पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की। किसकी अध्यक्षता में पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई उन्नीस सौ उनतीस में? ये लाहौर में अधिवेशन हुआ था, जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। कहाँ पे अधिवेशन हुआ था? लाहौर अधिवेशन, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। इस अधिवेशन की खासियत यह है कि इस अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता या पूर्ण स्वराज की मांग की गई, पूर्ण स्वराज की मांग। और यही नहीं, इसके एक महीने बाद 26 जनवरी, 26 जनवरी 1930 में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया और बोला गया हर साल 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा और इस दिन झंडा लहराया गया। लेकिन हमें आज़ादी तो 15 अगस्त को मिली है, इसलिए इस डेट का भी महत्व बना रहे, हमारा संविधान इस दिन को लागू किया गया। और आप सभी को मालूम होना चाहिए, हमारा संविधान तो भैया बनकर तैयार हो गया था 26 नवंबर को ही। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हो गया था। लागू कब हुआ? तो ये 26 जनवरी को लागू हुआ। इसका कारण क्या था? क्योंकि 26 जनवरी 1930 को हमने स्वतंत्रता दिवस मनाया था, इसलिए 26 जनवरी का जो डेट है ये महत्वपूर्ण बना रहे। इस दिन को महत्वपूर्ण बनाने के लिए 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र दिवस घोषित कर दिया गया है। इसी दिन हमारा संविधान लागू कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एसएससी सीजीएल 2022 12 अप्रैल में पूछा गया ये। जॉर्ज यूल ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1888 में निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में अध्यक्ष बने? तो जॉर्ज यूल 1888 में अध्यक्ष बने बच्चों। ये इलाहाबाद में अधिवेशन हुआ था, जिसका आज नाम प्रयागराज है, प्रयागराज। जॉर्ज यूल, ठीक है, इनका नाम क्या है? जॉर्ज यूल। ये पहले विदेशी थे ये पहले अंग्रेज थे, पहले विदेशी, विदेशी नहीं कह सकते, हाँ पहले विदेशी कह दीजिए, या पहले अंग्रेज, पहले अंग्रेज जो कांग्रेस के अध्यक्ष बने, क्योंकि इससे पहले तीन अधिवेशन हो चुके थे। 1885 में बॉम्बे में अधिवेशन हुआ था, जिसमें आपके डब्ल्यू सी बनर्जी अध्यक्ष थे, वो हिंदू थे। दूसरा कलकत्ता में अठारह सौ छियासी में हुआ था, एक पारसी अध्यक्ष बने थे दादा भाई नौरोजी। तीसरा मद्रास में हुआ था, एक मुस्लिम अध्यक्ष बने थे। चौथा इलाहाबाद में हुआ और इसमें एक अंग्रेज या एक विदेशी अध्यक्ष के तौर पर चुना गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में निम्नलिखित में से किस वर्ष में स्वतंत्र भारत का संविधान कैसा दिखना चाहिए, इस पर विचार किया गया। कराची अधिवेशन बहुत महत्वपूर्ण है, ये विशेष अधिवेशन था, सरदार वल्लभ भाई पटेल इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, 1931 में हुआ था। जो है आपको गांधी इरविन समझौता आपने पढ़ा होगा, गांधी इरविन पैक्ट। लॉर्ड आपके इरविन उस समय वायसराय थे, गांधी जी और इरविन के बीच में समझौता हुआ। इसी समझौते की पुष्टि करने के लिए, उसको स्वीकार करने के लिए स्पेशल अधिवेशन बुलाया गया कराची में। ये तब की बात है जब उससे कुछ दिन पहले, अधिवेशन के कुछ दिन पहले ही भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी हुई थी। इसी कारण से तो गांधी जी जब कराची में पहुंचे, स्टेशन पे ही जब वो ट्रेन से उतरे, इतना विरोध उनका हुआ, गांधी जी मुर्दाबाद, गांधीवाद का विनाश हो, काले झंडे दिखाए गए, ऐसे सब नारे भी लगाए गए। ठीक है, क्योंकि इन पर आरोप लगाया गया कि अगर ये चाहते, ये गांधी इरविन जो पैक्ट हुआ था, इसमें आपके भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव की फांसी को रोकवा सकते थे, ऐसा इन पर आरोप लगता है। सीजीएल 2022 में पूछा है भी, एमटीएस 2021 में पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसे 1938 का, उन्नीस सौ उनतालीस का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। बच्चों 1938 का जो अधिवेशन है ये आपका गुजरात में हुआ था, हरिपुरा, गुजरात के अंदर हरिपुरा जगह पर हुआ था। और उन्नीस सौ उनतालीस का मध्य प्रदेश में त्रिपुरी जगह पर हुआ था। त्रिपुरी, त्रिपुरा, त्रिपुरा नहीं है ये, त्रिपुरी है मध्य प्रदेश में, हरिपुरा गुजरात में है। इस अधिवेशन की जो अध्यक्षता की थी ना, वो सुभाष चंद्र बोस ने की थी। सुभाष चंद्र बोस बहुत इंटरेस्टिंग है। इन दो अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। पहले में तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दूसरे में बहुत ही ड्रामा हुआ था। इसमें गांधी जी ने कहा कि किसी भी सदस्य को, एक्स वाई जेड किसी भी व्यक्ति को आप अध्यक्ष बना दीजिए, मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन सुभाष चंद्र बोस को नहीं बनाना है। सुभाष चंद्र बोस की विचारधारा से गांधी जी सहमत नहीं थे।
तो इस कारण से गांधी जी ने अपना एक कैंडिडेट सुभाष चंद्र बोस के खिलाफ खड़ा कर दिया। उन्नीस सौ उनतालीस में उनका नाम था पट्टाभी सीतारमैया, पी सीतारमैया के नाम से जाने जाते हैं। पट्टाभी सीतारमैया और सुभाष चंद्र बोस के बीच में इलेक्शन हुआ। जो कांग्रेस के सदस्य थे उन्होंने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया। एक तरफा वोटों से सुभाष चंद्र बोस जीत गए। लेकिन उसके बाद गांधी जी नाराज हो गए। गांधी जी ने कहा ये मेरी हार है, ये पट्टाभी सीतारमैया की हार नहीं है, ये मेरी हार है। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस काम नहीं कर पाए। सुभाष चंद्र बोस कोई भी प्रस्ताव, कोई भी सुझाव लाएं कांग्रेस के अंदर, गांधी जी को मंजूर ना हो। गांधी जी ना आओ देखे ना ताओ, ना उस प्रस्ताव को जानना चाहे कैसा है, बस विरोध करना शुरू कर दें। ऐसा इतिहासकार कहते हैं कि गांधी जी ने अपने ईगो पे ले ली थी ये बात। तो उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जी ने उनके सामने हाथ जोड़कर बोला, गांधी जी आपके सामने मैं नहीं रह सकता और मैं आपके विरोध में भी खड़ा नहीं हो सकता, इसलिए आपको दुख ना पहुंचे, मैं कांग्रेस पार्टी ही छोड़ रहा हूं। और इन्होंने एक नई पार्टी की स्थापना की। कौन सी? Forward bloc party. Forward bloc party का गठन उन्नीस सौ उनतालीस में इन्होंने किया सुभाष चंद्र बोस ने। ये सब इंटरेस्टिंग प्रश्न है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित होने वाली पहली महिला मैंने बता दिया एनी बेसेंट हैं। ये आयरलैंड की निवासी थी। 1917 में अधिवेशन हुआ था कलकत्ता के अंदर, वहीं पे इनको चुना गया था कलकत्ता। इनका होम रूल लीग और होम रूल आंदोलन, होम रूल जो आंदोलन है वो सब पढ़ेंगे ही, तब आपको और समझ में आ जाएगा। ये एनी बेसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। और भारतीय अगर पूछा जाता तो आप 1925 का नाम लेते हैं। 1925 में कानपुर में अधिवेशन हुआ था, सरोजिनी नायडू अध्यक्ष बनी थी। एमटीएस 2021 में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। सितंबर 1923 में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन होता है दिल्ली में, दिल्ली में होता है। इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? वो मात्र 35 वर्ष की आयु के थे। कांग्रेस के इतिहास में सबसे कम आयु के एक लड़का कांग्रेस की अध्यक्षता करता है, मात्र 35 वर्ष की आयु का लड़का। उसका नाम था बच्चों मौलाना अबुल कलाम, मौलाना अबुल कलाम आजाद। ये 1923 में दिल्ली में अधिवेशन होता है, विशेष अधिवेशन होता है, उसकी अध्यक्षता करते हैं। तो कांग्रेस के इतिहास में सबसे कम आयु के अध्यक्ष यही थे। एसएससी सीएचएसएल 2021 में ये प्रश्न पूछा गया है, जो 6 अगस्त को कंडक्ट किया गया था।
इसके बाद भी ये अध्यक्ष बने थे बच्चों, इसके बाद भी ये अध्यक्ष बने थे 1940 में आप पढ़ेंगे। सबसे लंबा कार्यकाल भी इनका रहा है 1940 से 1946 तक रहे। विश्व युद्ध चल रहा था तो इसके बीच में कोई अध्यक्ष वो अधिवेशन ही नहीं हुए तो अध्यक्ष ये कंटिन्यू बने रहे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे जब भारत ने वर्ष उन्नीस में स्वतंत्रता प्राप्त की थी? भैया 1946 में अधिवेशन हुआ था, उसमें अध्यक्ष बनाए गए थे, जानते किसे? ये जेबी कृपलानी को। ये किसके हस्बैंड है? सुचेता कृपलानी, जो उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रह चुकी है। जेबी कृपलानी ये 1946 में अध्यक्ष बनते हैं और एक अध्यक्ष कम से कम एक साल के लिए अध्यक्ष तो होता ही है। तो जब 15 अगस्त 15 अगस्त उन्नीस को देश आज़ाद हुआ, उस समय यही थे कांग्रेस के अध्यक्ष। तो इंटरेस्टिंग प्रश्न है। भारत का राष्ट्रगान जन गण मन पहली बार किस राष्ट्रीय अधिवेशन में गाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रगान कब गाया गया और राष्ट्रगीत हमारा जो वंदे मातरम है ये किस अधिवेशन में गाया गया, दोनों मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले गान राष्ट्र जनगण मन, जनगण मन की अगर बात करें, ये देखिए बच्चों 1911 में अधिवेशन हुआ था। ये अधिवेशन कलकत्ता के अंदर हुआ था, कलकत्ता के अंदर अधिवेशन हुआ था। ये ऑप्शन सही होगा। और इसकी अध्यक्षता जानते किसने की थी? बिशन नारायण धर। बिशन नारायण धर ने अध्यक्षता की थी। जनगण मन किसकी रचना है? रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर ने दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है, भारत का जनगण मन और अफगान सॉरी बांग्लादेश का अमार सोनार बांग्ला, माई गोल्डन बांग्ला, ऐसा है, ठीक है। अमार सोनार बांग्ला मतलब हमारा सोनार मतलब सोने जैसा बांग्ला, दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है। अब मैं बात करूं वंदे मातरम। वंदे मातरम पहली बार किस अधिवेशन में गाया गया? और जनगण मन ये बंगाली भाषा में यहाँ गाया गया था। वंदे मातरम बच्चों अट्ठारह सौ छियानवे में अधिवेशन हुआ था। ये भी अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। एक मुस्लिम ने इसकी अध्यक्षता की थी, रहीमतुल्ला सयानी। रहीम तुल्ला सियानी।
रहीमतुल्ला सियानी ने इसकी अध्यक्षता की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर शहर में वार्षिक अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? मैंने बता दिया, जवाहरलाल नेहरू। बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन लाहौर में हुआ था। इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। सीपीओ 2020 में ये प्रश्न पूछा गया है। अगला प्रश्न है, दिसंबर 1907 में सूरत के अंदर राष्ट्रवादी प्रतिनिधियों के सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए 1907 में अगर ये पूछा जाए, 1907 का सूरत में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, सूरत में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, उसकी अध्यक्षता तो रास बिहारी घोष ने की थी, रास बिहारी घोष ने की थी। लेकिन ऐसा पूछ लिया जाए कि जो राष्ट्रवादियों का सम्मेलन हुआ था अलग से हुआ था, ये भी दिसंबर महीने में हुआ था, कांग्रेस के सम्मेलन से कुछ दिन पहले हुआ था सूरत के अंदर। इसमें जो गरम दल के नेता थे उन्होंने मीटिंग की थी मुख्य तौर पर। तो जो अरविंद घोष थे, ये घोषो नहीं है घोष, अरविंद घोष, तो अरविंद घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी। लाल बाल और पाल का नाम तो आपने सुना ही है ना, सबसे महत्वपूर्ण गरम दल के नेता लाल बाल और पाल। लाल मतलब लाला लाजपत राय, बाल मतलब बाल गंगाधर तिलक, पाल मतलब विपिन चंद्र पाल, और अरविंद घोष भी थे। ये अरविंद घोष वही हैं जिन्होंने आगे चलकर संन्यास ले लिया था। अरविंदो विला जो सिक्किम में है, सिक्किम में नहीं सॉरी, अरविंदो विला आपका, अरे अरविंदो विला जो केंद्र शासित प्रदेश है, क्या नाम है दिमाग में नहीं आ रहा है, पुदुचेरी, वहां पर है। सीपीयू 2020 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 19वें सत्र के अध्यक्ष कौन थे? 19वां सत्र मतलब कैसे जानेंगे कौन सा पूछ रहा है, तो आपको पता है 1885 में कांग्रेस का गठन हुआ, पहला अधिवेशन हुआ। अगर मैं पूछूं दूसरा अधिवेशन तो आप प्लस वन ऐड कर देंगे तो बोलेंगे कि भैया दूसरा अधिवेशन 1886 में हुआ। आ, मैं पूछूं आपसे दसवां अधिवेशन कब हुआ, तो आप प्लस नौ कर देंगे, दसवां अधिवेशन आप बता देंगे कि अठारह सौ चौरानवे में हुआ। ऐसे ही मैं उन्नीसवां अधिवेशन पूछ रहा हूँ तो अठारह सौ पचासी में क्या आप ऐड करेंगे, प्लस अट्ठारह ऐड कर देंगे, तो ये कितना आ जाएगा 1903। और 1903 का जो अधिवेशन है ये मद्रास में हुआ था, मद्रास में, ये सब पढ़ाया गया है मद्रास में।
बच्चों, अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो एक पैरेलल में सीरीज चल रही है, एसएससी एग्जाम को एसएससी के सिलेबस के अनुसार पढ़ाया जा रहा है। इंडियन नेशनल मूवमेंट एक अलग से फोल्डर है, वहाँ पढ़िए, बहुत आनंद आ जाएगा, सारे प्रश्नों का जवाब दे पाएंगे। क्लास नोट्स के माध्यम से पढ़ाया जा रहा है ताकि कम समय में जल्दी से जल्दी आपका सिलेबस कवर हो सके और सारी जानकारी आपको सटीक मिल सके। उस क्लास नोट्स को पढ़िए, उसके बाद आप ये क्वेश्चन अटैम्प्ट कीजिए, सारे क्वेश्चन होंगे और आगे आने वाले एग्जाम में जो क्वेश्चन है वो भी वहीं मिलेंगे। ये क्लास नोट्स आप घर पे भी ऑर्डर करवा सकते हैं। करवाने ऑर्डर कर लेना है तो आपको ये जो आपके सामने नंबर दिया गया है seven triple eight double seven triple eight double seven four two four five, यहाँ पर आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। या श्री एजुकेशन एप्लीकेशन है हमारी प्ले स्टोर पे, वहाँ से भी इसके नोट्स मिल जाएंगे। तो मद्रास में अधिवेशन हुआ था, इसकी अध्यक्षता लाल मोहन घोष ने की थी। लाल मोहन घोष याद रखिए नाम। अगला क्वेश्चन है बच्चों, 1924 में कांग्रेस के जो बेलगाम अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता किसने की थी? एकमात्र ऐसा अधिवेशन है जिसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की है, वो कौन सा है? 1924 में बेलगाम में अधिवेशन हुआ था, कर्नाटक में जगह पड़ती है, कर्नाटक में बेलगाम अधिवेशन। तो एम के गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी, एमटीएस उन्नीस दो हज़ार उन्नीस दो अगस्त में एक इवनिंग शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया। किस कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग स्वीकार की गई थी? पूर्ण स्वराज की मांग लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता की थी। एसएससी एमटीएस 2019 में पूछा है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को अपनाया गया? असहयोग आंदोलन को नागपुर अधिवेशन 1920 में अपनाया गया। एमटीएस 2019 में पूछा गया। ये विजय राघवाचारी का नाम आपने सुना, उन्होंने अध्यक्षता की थी। विजय राघवाचारी, विजय राघवाचारी जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता हुई थी, विजय राघवाचारी। ठीक है, मैं आपको बता दूं 1920 में एक और अधिवेशन हुआ था, ये तो दिसंबर महीने में हुआ था, एक सितंबर में भी हो गया था, उसमें भी असहयोग आंदोलन के लिए बात हुई थी। वो अधिवेशन आपका कलकत्ता में हुआ था। तो 1920 में एक और अधिवेशन हुआ था, स्पेशल अधिवेशन, वो कहाँ हुआ था? कलकत्ता में। लाला लाजपत राय जी ने इसकी अध्यक्षता की थी, लाला जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। लाला जी समझ जाएंगे ना, लाला लाजपत राय, लाला जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन 1906 में कलकत्ता में जो अधिवेशन हुआ था, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? आसान सा प्रश्न है, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ने ये आखिरी अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता की थी। अपने जीवन काल में इन्होंने तीन बार कांग्रेस की अध्यक्षता की है बच्चों। पहला अट्ठारह में आपने पढ़ा, ये कलकत्ता के अंदर किया था, जहाँ पहली बार स्वराज की मांग की गई, क्योंकि गरम दल नेताओं का पूरा वर्चस्व था, दबाव था। सॉरी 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 बच्चों, मिस्टेक, ये 1906 की मैं बात कर रहा हूँ। 1906 में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था, यहाँ पहली बार स्वराज की मांग की गई, यहाँ पर पहली बार स्वराज की मांग की गई, ठीक है। और ये दूसरा अधिवेशन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और 1903 में एक और अट्ठा सॉरी अठारह सौ तिरानवे में एक और अधिवेशन हुआ था, 1893 में एक और अधिवेशन हुआ था जिसकी इन्होंने अध्यक्षता की थी, वो लाहौर के अंदर, वो लाहौर के अंदर, वो लाहौर के अंदर। अठारह सौ छियासी में पहली बार अध्यक्षता की, अठारह सौ तिरानवे में लाहौर में दूसरी बार, और 1906 में कलकत्ता में तीसरी बार। इस अधिवेशन में पहली बार स्वराज की मांग की गई कांग्रेस के मंच से, क्योंकि गरम दल नेताओं का पूरा प्रभाव था, पूरा दबाव था, इसी कारण से, ठीक है। 1905 में बंगाल का विभाजन भी हो गया था, तो इसलिए सब थक चुके थे, जो नरम दल के नेताओं का काम करने की शैली से सब थक चुके थे। अब लोगों की भी डिमांड थी गरम दल नेताओं को फॉलो किया जाए। इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना 1876 में कलकत्ता में किसके द्वारा की गई थी? बच्चों, कांग्रेस की स्थापना से पहले जितने भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन थे वो एक चैप्टर में बढ़ाए गए हैं, पहले चैप्टर में वो पढ़ लीजिएगा, वीडियो डिस्क्रिप्शन में पूरे फोल्डर का लिंक दूंगा इंडियन नेशनल मूवमेंट को, अच्छे से पढ़िए। उसमें मैंने बताया था कांग्रेस के गठन से पहले जितने भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है उनमें सबसे महत्वपूर्ण है इंडियन नेशनल एसोसिएशन। इसे Indian National Association of Calcutta भी कहते हैं। अठारह सौ छिहत्तर में इसकी स्थापना होती है दो लोगों के द्वारा, एक है एस एन बनर्जी जो दो बार आईसीएस का एग्जाम क्रैक किए थे, ये एस एन बनर्जी हैं, और दूसरे हैं ये आपके आनंद मोहन बोस, आनंद मोहन बोस। तो राइट आंसर इसमें सी हो जाएगा, इसमें विकल्प में सी ऑप्शन है तो ये सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ छिहत्तर में कलकत्ता में एस एन बनर्जी और आनंद मोहन बोस, इन्होंने दो बार आईसीएस का एग्जाम क्रैक किया, एक बार 1869 में, तो डेट ऑफ डेट जो है इनकी आयु वो गलत लिख दिया था इन्होंने। गलत क्या लिखा था? हिंदू कैलेंडर के हिसाब से लिखा था, जबकि पूछा गया था अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से, तो इन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया। लेकिन टैलेंट तो थे, दो साल के बाद फिर से एग्ज़ाम दिया, 1871 में क्रैक कर दिया इन्होंने। इनकी पोस्टिंग हो गई मजिस्ट्रेट के रूप में, आपका बांग्लादेश में इलाका पड़ता सिलहट, लेकिन तीन चार साल जब जॉब की इन्होंने, इनके ऊपर गलत आरोप लगाकर इनको नौकरी से निकाल दिया गया। तो उन्होंने एक पार्टी का गठन किया, इंडियन नेशनल एसोसिएशन। तो बच्चों आज के इस वीडियो में इतना, इतने प्रश्न जो है, देखिए सीजीएल 2019 में पूछा गया, इतने प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। हमारे श्री education Adda चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि यहाँ पर जो भी वीडियो आपको मिलेगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड उनसे बहुत ज़रूरी वीडियो मिलेगा। कोई भी इधर उधर की बातें नहीं होंगी, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ ज़रूरी चीज़ें वो मिलेंगी। तो हमें फॉलो करके रखिए। हम आपसे मुलाकात करेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।